आज हम National Income कैलकुलेशन का value added method या Product Method, दोनों नाम है इसके, वो करने वाले हैं। और इसको हिंदी में हम कहते हैं मूल्य वृद्धि विधि या इसको उत्पाद विधि कहा जाता है। तो इसमें होता क्या है, इसमें सबसे पहले हम G D P at M P calculate कर लेते हैं। इस विधि में सबसे पहले G D P at M P calculate हो जाता है। जब वो हो जाएगा उसके बाद क्वेश्चन में जो भी पूछा जाए उसके हिसाब से हम कन्वर्जेंस कर लेते हैं। तो मेजरली हमको ये कैलकुलेट कर लेना होता है, तो हमारा आधा काम वहीं ख़त्म हो जाता है। अब क्या होगा, G D P at M P का क्या मतलब है? तो G D P at M P का मतलब है gross domestic product at market price. अब इसको हिंदी में सकल घरेलू उत्पाद कहेंगे बाजार कीमतों पर। तो ये कैलकुलेट होता कैसे है कि हमारे, अ, कंट्री के अंदर जो टोटल आउटपुट प्रोड्यूस हुआ, जो टोटल आउटपुट प्रोड्यूस हुआ उसका जो वैल्यू है उसमें से हम हटा देंगे उस टोटल आउटपुट को प्रोड्यूस करने के लिए जितना हमने इंटरमीडिएट गुड का इस्तेमाल किया, जितना मध्यवर्ती वस्तु का इस्तेमाल किया, उसकी वैल्यू को अगर आप हटा दें, तो अगर हमने एक सामान प्रोड्यूस किया, उस सामान को प्रोड्यूस करने के लिए हमको जो जो चीज़ें लगी, जो जो चीज़ों की ज़रूरत थी, जो इंटरमीडिएट गुड्स के अंदर हम डाल सकते हैं, जैसे रॉ मटेरियल वगैरह, कच्चा माल वगैरह जो हम इस्तेमाल कर रहे हैं, तो अगर हम टोटल आउटपुट का जो वैल्यू है उसमें से उस मध्यवर्ती वस्तु की वैल्यू को हटा दें जो हमको लगाना पड़ा उस सामान के प्रोडक्शन के लिए, तो फिर हम जीडीपी एट एमपी तक पहुंच जाएंगे। और यहाँ तक पहुंच गए तो हमारा आधा काम खत्म, फिर बस कन्वर्जेंस रिक्वायर्ड होगा, जो हमसे पूछे हम वो बता पाते हैं। अब क्या होगा, इतना सिंपल तो क्वेश्चन दिया नहीं जाता है कि हमको वैल्यू ऑफ आउटपुट दे देंगे, इंटरमीडिएट गुड दे देंगे और बोलेंगे आप बता दो जीडीपी एट एमपी, तो ऐसा तो अक्सर होता नहीं है। तो वो अक्सर चीज़ों को थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट करने की कोशिश करते हैं। जैसे इसमें अगर वो ऐसा दे दे कि आउटपुट की कितनी यूनिट्स प्रोड्यूस हुई, हमें सीधा वैल्यू ऑफ आउटपुट नहीं दिया, उत्पाद का मूल्य ना देके वो हमें ये बता दे कि हमने इतने क्वांटिटी ऑफ गुड जो है, आउटपुट जो है वो इतने यूनिट्स है, हमको अगर वो ये बता दे और साथ में बता दे पर यूनिट जो आउटपुट का है उसका प्राइस क्या है, तो जब हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें उत्पाद का मूल्य या वैल्यू ऑफ आउटपुट मिल जाएगा। तो अगर हमको ये दे रखा हो तभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, यहाँ पे पहुँच जाएंगे, इसमें से मध्यवर्ती हटाओ, फिर हमें जीडीपी एट एमपी या इसको जीवीए एट एमपी भी कहा जाता है, यानी gross value added, gross value added at market price. Hindi में इसको बोलेंगे सकल मूल्य वृद्धि।
तो ये हो जाएगा। दो चीज़ें देखी हमने। पर अगर मानो उन्होंने हमें ये भी नहीं बता रखा कि कितने यूनिट्स प्रोड्यूस हुआ, क्या प्राइस था, ऐसा भी नहीं बता रखा। अगर इससे भी एक लेवल ऊपर जाएंगे तो वो क्या करेंगे, वो हमको बता देंगे कितना सामान बेचा गया, सेल्स कितनी हुई और साथ में स्टॉक में चेंज कितना आया, स्टॉक में परिवर्तन कितना आया। तो ऐसी सिचुएशन में क्या करना है, हम जब सेल्स यानी बिक्री और स्टॉक में परिवर्तन इन दोनों को ऐड करते हैं तो इन दोनों को ऐड करने पे भी हमें वैल्यू ऑफ आउटपुट मिल जाता है। तो अगर हमको ये दोनों ही क्यों नहीं दे रखा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इन दोनों को ऐड करेंगे हम वैल्यू ऑफ आउटपुट तक पहुंच जाएंगे, उत्पाद के मूल्य तक पहुंच जाएंगे, फिर उसमें से मध्यवर्ती हटा देंगे और वापस हम अपने उस पर आ जाएंगे जो हमको चाहिए, that is G D P at M P. अब बस एक और आखिरी काम हो सकता है जो सब लोग ध्यान नहीं रखते हैं और गड़बड़ कर देते हैं क्वेश्चन को। अगर हमको सेल्स साफ-साफ नहीं दे रखा है, कभी-कभी ऐसा हो सकता है, तो हमने जो वैल्यू, हमने जो आउटपुट प्रोड्यूस किया है वो आउटपुट ऐसा हो सकता है कि उसकी जो बिक्री हुई है, उसका जो सेल हुआ है, ऐसा हो सकता है कि या तो वो हमारे कंट्री के अंदर ही सेल हुआ है, या ये भी पॉसिबल है कि हमने उसको बाहर की कंट्री में एक्सपोर्ट किया। तो जो एक्सपोर्ट किया है हमने, जो हमने निर्यात किया है, वो भी तो बिक्री का ही पार्ट है, उसको भी तो हमने बेचा है। तो अगर सेल्स साफ-साफ दे रखा है, बिक्री साफ-साफ दे रखा है, तो इसका मतलब तो ये है कि उसमें ये दोनों चीज़ें पहले से इंक्लूडेड है, तब तो हमें कुछ नहीं करना। अगर बिक्री साफ-साफ दे रखा हो और एक्सपोर्ट भी दे रखा हो तो फिर हमें ये गलती नहीं करनी है कि हम इन दोनों को ऐड करें, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर बिक्री दे रखा है, सेल्स दे रखा है, तो इसके अंदर डोमेस्टिक सेल्स यानी हमारे देश में जितना सामान बिका और जितना हमने एक्सपोर्ट किया, निर्यात किया, दोनों अपने आप ही शामिल है। पर अगर वो ऐसा ना करे, वो हमें सेल्स ना दे, बिक्री ना दे, हमें बोले घरेलू बिक्री इतनी है, डोमेस्टिक सेल्स इतनी है, उस केस में निर्यात भी ऐड होगा ताकि हम टोटल सेल्स जान पाएँ। तो सेल्स के अंदर दोनों चीज़ें आएंगी, ध्यान रखना है, हमारे देश में जितना सामान बिका, साथ में हमने दूसरे देशों को कितना सामान दिया, इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमें कुल बिक्री पता चल जाएगी। जब कुल बिक्री पता चल जाए उसमें हम चेंज इन स्टॉक को ऐड करेंगे, यानी स्टॉक में परिवर्तन को ऐड करेंगे। फिर वापस से वही, जब ये कर दिया तो आप पहुंच गए वैल्यू ऑफ आउटपुट पे, उत्पाद के मूल्य पे। इसमें से इंटरमीडिएट हटाओ और वापस से हम जीडीपी एट एमपी पे पहुंच जाएंगे।
इतना हुआ। एक काम, लास्ट काम जो कर सकते हैं, इसके अलावा इसमें कुछ भी पॉसिबिलिटी नहीं है। एक काम और किया जाता है कि हमको चेंज इन स्टॉक साफ साफ ना दे, हमें बोले क्लोजिंग स्टॉक कितना था, ओपनिंग स्टॉक कितना था, ऐसा करके। तो उस केस में कुछ भी नहीं करना। आपको अगर चेंज जानना है, बदलाव जानना है, तो क्या करेंगे, डिफरेंस करेंगे, माइनस करेंगे। तो हम क्लोजिंग स्टॉक में से यानी अंतिम स्टॉक में से ओपनिंग स्टॉक यानी आरंभिक स्टॉक, इसको माइनस कर देंगे और वापस से फिर हम अपने काम पे पहुंच जाएंगे। यानी जब ये किया हमने, इसके बाद हमें चेंज इन स्टॉक पता चल गया। चेंज इन स्टॉक में हमने बिक्री को ऐड किया, जब बिक्री को ऐड कर देंगे उसके बाद हम उत्पाद के मूल्य पे पहुंच गए। उत्पाद का मूल्य आ गया, उसमें से मध्यवर्ती हटाओ और हम अपने जीडीपी एट एमपी पे पहुंच जाएंगे। तो बस इतना सा होता है। अब इतना समझ आएगा तो हम सारे क्वेश्चंस कर पाएंगे। बस इसमें मेजरली ना इतना ध्यान रखना है, अगर हम इस चीज़ को अपने दिमाग में रख सकें कि ये इस तरह से होता है, फिर ये क्वेश्चन गलत नहीं हो सकता। फिर बस इतना हमको ध्यान रखना है कि अगर नीचे वाली चीज़ दी है, अगर नीचे वाली चीज़ दे रखी है हमको, ऊपर वाली नहीं दी है, तो नीचे से ऊपर पहुंचने के लिए नीचे वाली चीज़ों को ऐड किया जाएगा। जैसे सेल्स नहीं दे रखा है, हमें डोमेस्टिक सेल्स और एक्सपोर्ट दिया है, घरेलू बिक्री और निर्यात दिया है, तो ऐसे केस में नीचे वाली चीज़ों को ऐड करके ऊपर पहुंचा जा सकता है। अब अगर हमको वैल्यू ऑफ आउटपुट साफ साफ नहीं दिया है, हमको बिक्री और स्टॉक में परिवर्तन दे रखा है, चेंज इन स्टॉक दे रखा है, तो फिर इन दोनों को ऐड करो, फिर ऊपर पहुंच जाओगे। बस इसमें कभी ये गलती नहीं करनी है जो सब कर देते हैं और ये क्वेश्चन गलत होता है। बस ये गलती नहीं करनी है कि अगर हमको ऊपर वाली चीज़ दे रखी हो, ऊपर वाली चीज़ दे रखी है और नीचे में से कोई एक या एक चीज़ दे रखी है, तो ऐसे केस में ये गड़बड़ नहीं करनी है कि हम इन दोनों को ऐड कर देंगे। ये गलती कभी नहीं करनी है। इन दोनों को ऐड बिल्कुल नहीं किया जाएगा, क्योंकि ऊपर वाली चीज़ के अंदर नीचे वाला पहले से शामिल होता है। यानी सोचो अगर हमको वैल्यू ऑफ आउटपुट दे दिया जाए और साथ में हमको कोई एक स्टॉक दे दिया जाए, क्लोजिंग स्टॉक या ओपनिंग स्टॉक दे दिया जाए, तो फिर हम इसको ऐड थोड़ी करेंगे, ठीक है। या स्टॉक में परिवर्तन दे दिया जाए तभी भी इसको ऐड नहीं किया जाएगा, क्योंकि वैल्यू ऑफ आउटपुट में तो बिक्री भी शामिल होता है, साथ में चेंज इन स्टॉक पहले से ही शामिल होता है, तो उसको अलग से ऐड नहीं करना है। तो बस इतना सा ध्यान रखना कि अगर हमें ऊपर वाली चीज़ गिवन है और साथ में नीचे में से कोई एक चीज़ दे दी है, तो गलती करके उसको ऐड नहीं करना है। ऊपर वाली चीज़ के अंदर नीचे वाली चीज़ पहले से इंक्लूडेड होती है, ठीक है। ऊपर वाला ना दे रखा हो और नीचे वाली चीज़ें दे रखी हो, ऐसे केस में नीचे वाली चीज़ों को ऐड करो तो हम ऊपर तक पहुंच जाएंगे। बस इतना सा अगर ध्यान रखेंगे तो ये क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा। अब देखते हैं किस तरीके के क्वेश्चंस एग्जाम में आ रखे हैं। ये सारे क्वेश्चंस कभी ना कभी किसी एग्जाम में आए हुए हैं। अब हम अपना वही सब जो हमने अभी सीखा उसको यहाँ पे अप्लाई करते जाएंगे।
तो हमें क्या निकालने को बोला है? G V A at F C ठीक है? हमने क्या सीखा था कि जिस तरीके से हम देख रहे थे, अभी जो हमने सीखा, उससे हम क्या निकाल रहे थे? G V A at M P तो पहले हम एम पी निकाल लेते हैं, बाद में आ जाएँगे जो हमको चाहिए वहाँ तक। तो M G V at M P तक पहुँचने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? तो मैं बता रही हूँ क्वेश्चंस को अप्रोच कैसे करना है, ठीक है? कैलकुलेशन नहीं सीख रहे हैं हम यहाँ पे कि किसमें से 2000 में से 20 माइनस करेंगे अब तो क्या आएगा, ये सबको आता है। यहाँ हम देख रहे हैं अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आएगा तो हम इसको अप्रोच कैसे करें, किस तरह से उसके सोल्यूशन तक पहुँचे। तो जब एक क्वेश्चन हमको दिख गया, ये क्वेश्चन हमारे पास में है, इसको हमें सॉल्व करना है, तो हम क्या करें? तो हम सबसे पहले उस चीज़ को ध्यान में रखेंगे जो हमने अभी देखा। उसमें सबसे पहले क्या था? G V A at M P तक पहुंचने के लिए आपको काम करना होता है वैल्यू ऑफ आउटपुट, यानी उत्पाद के मूल्य में से मध्यवर्ती वस्तु यानी इंटरमीडिएट गुड्स, उसको माइनस करेंगे और हम सीधा सीधा पहुंच जाएंगे। तो पहले हम देख लेते हैं क्या हमको वैल्यू ऑफ आउटपुट दिया है, तो नहीं दे रखा है। अब नहीं दे रखा है तो हम नीचे की चीज़ें ढूंढेंगे। तो वैल्यू ऑफ आउटपुट या उत्पाद के मूल्य, उसके नीचे में क्या था, बोला गया था कि P इंटू क्यू कर दो अगर आपको उत्पाद का मूल्य नहीं दे रखा हो। हम देखते हैं क्या P इन पी और Q हमको गिवन है, तो हम देखते हैं। तो देखो ये बता रहे हैं यूनिट्स ऑफ आउटपुट सोल्ड, तो ये हमको बता रहे हैं कितना सामान बिका, ठीक है, बिका, कितना आउटपुट है, सिर्फ उतना नहीं, सिर्फ बिका वाला बता रहे हैं, ठीक है। तो कितना सामान बिका ये बता दिया, जो बिका उसका क्या प्राइस था वो बता दिया, ठीक है, ये दो चीज़ें हो गई। अब इससे हमें क्या पता चल जाएगा कि टोटल किस वैल्यू का सामान बिका है, ठीक है, टोटल सेल्स पता चल गई, टोटल किस वैल्यू का सामान बिका। वैल्यू ऑफ आउटपुट अभी भी नहीं पता हमको, टोटल आउटपुट कितना है उसका वैल्यू क्या है वो नहीं पता चला, सिर्फ बिके वाले का हमको पता चला है। तो जब इसमें चेंज इन स्टॉक को ऐड करेंगे, चेंज इन स्टॉक को ऐड करेंगे तो हमको टोटल वैल्यू ऑफ आउटपुट पता चल जाएगा, टोटल वैल्यू ऑफ आउटपुट पता चल जाएगा। अब हम क्या करेंगे, इस क्वेश्चन को कैसे अप्रोच करें, ये छोटी छोटी चीज़ें ध्यान रखनी है, ठीक है। सोल्ड है इसको ध्यान रखना, यानी ये सेल्स वाला पार्ट है, तो हमको सेल्स पता चल गया पर हमको चेंज इन स्टॉक तो नहीं पता था, तो उसको ऐड करना पड़ेगा। तो जब हम 2000 इंटू ट्वेंटी करेंगे तो हमें टोटल सेल्स पता चला, टोटल सेल्स में इसको ऐड करेंगे तो हमको वैल्यू ऑफ आउटपुट पता चला। अब हम वैल्यू ऑफ आउटपुट तक पहुंच गए, हमको ऊपर तक आना था, वैल्यू ऑफ आउटपुट तक पहुंच गए। अब जब इसमें से इंटरमीडिएट वाला हटाएंगे तो हम पहुंच जाएंगे अपने जो हमको चाहिए था G V A at M P तक, ठीक है, पहले उतना पहुँचते हैं। तो जब उसमें चेंज इन स्टॉक ऐड किया गया तो हमको वैल्यू ऑफ आउटपुट पता चल गया। इसमें से ये इंटरमीडिएट कॉस्ट दे रखा है, मध्यवर्ती वस्तु वाली लागत दे रखी है, तो उसको हम माइनस कर देंगे, ठीक है। तो पहले हमने क्या किया, इन दोनों को मल्टीप्लाई, सेल्स का वैल्यू पता चला, इसमें चेंज इन स्टॉक को ऐड तो वैल्यू ऑफ आउटपुट पता चला, उसमें से मध्यवर्ती वाला माइनस, तो हमको G V A at M P पता चला। पर हमको G V A at M P नहीं, हमको G V A at F C चाहिए। तो हमने सीखा होता है, इसको ध्यान रखना नहीं पता है अगर तो, एम पी से एफ सी तक पहुँचने के लिए, ठीक है, अगर हमें एम पी वाली कोई टर्म दे रखी हो और हमें एफ सी वाली टर्म पे पहुँचना हो, तो ऐसे केस में हम क्या करते हैं, हम एम पी वाली टर्म में से N I T, net indirect tax या शुद्ध अप्रत्यक्ष कर, उसको माइनस कर देते हैं, ठीक है। अब हमें सीधा एन आई टी भी कहीं नहीं दे रखा, शुद्ध अप्रत्यक्ष कर भी हमको साफ-साफ तो नहीं दे रखा है, तो ऐसे केस में हम क्या करेंगे, जो इनडायरेक्ट टैक्स है, अप्रत्यक्ष कर है, उसमें से अगर हम सब्सिडी को हटा दें, सब्सिडी को हटा दें तो भी हम, तो भी हम ठीक है एन आई टी तक पहुँच सकते हैं, नेट इनडायरेक्ट टैक्स तक पहुँच सकते हैं। एक बार ये पता चल जाए, इसको एम पी वाली टर्म में से हटाया जाएगा तो हम एफ सी वाली टर्म में पहुँच जाएँगे। तो अब क्या करना होगा, एक बारी हम पहुँच गए G V A at M P तक, तो एफ सी तक पहुँचने के लिए हम एन आई टी को माइनस करेंगे। एन आई टी यानी शुद्ध अप्रत्यक्ष कर, वो हमको गिवन नहीं है, वो निकालने के लिए अप्रत्यक्ष कर में से सब्सिडी माइनस किया जाता है, पर हमको तो अप्रत्यक्ष कर यानी इनडायरेक्ट टैक्स भी नहीं दिया है। तो बस इतना ध्यान रखना, जो भी चीज़ नहीं दिया हो वो चीज़ है ज़ीरो, तो सीधी सी बात है। तो अब इसमें अगर हमको एन आई टी निकालना होगा तो हम क्या करेंगे, एन आई टी के लिए अप्रत्यक्ष कर तो दे नहीं रखा, वो तो हो गया ज़ीरो, अप्रत्यक्ष कर तो दे नहीं रखा तो वो हो गया ज़ीरो, उसमें से माइनस करेंगे सब्सिडी जो हमें दे रखी है तीन हज़ार, तो आंसर क्या आएगा, आंसर हो जाएगा माइनस थ्री थाउजेंड, बस इतना ही। तो हमारा N I T minus three thousand हो जाएगा, क्योंकि जब वो नहीं दिया तो ये ज़ीरो है, ठीक है, बस इतना। तो हमने किया इन दोनों को मल्टीप्लाई, फिर हमने किया इसको ऐड, फिर हमने किया इससे हमारा वैल्यू ऑफ आउटपुट आ गया, उसमें से इंटरमीडिएट हटा दिया तो हम पहुंच गए G V at M P. F C तक पहुंचने के लिए हमने एन आई टी को हटाना था, एन आई टी नहीं दे रखा था, इनडायरेक्ट टैक्स भी नहीं दे रखा, तो ज़ीरो माइनस थ्री थाउजेंड यानी माइनस थ्री थाउजेंड। तो जब इसको भी इस चीज़ में ऐड कर देंगे तो हम यहाँ तक पहुँच जाएंगे। ठीक है, ये ऐसे होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट कैसा है। ये भी कुछ कुछ सिमिलर है, तो अगर पहले वाला समझ नहीं आया तो ये अब समझ आ जाएगा। इसमें क्या हुआ देखते हैं। इसमें भी हमको ये देख लेना, अगर हमको सिर्फ यूनिट्स ऑफ आउटपुट दे रखा हो, सोल्ड वोल्ड नहीं बोल रखा हो, तो फिर तो हमने जो सीखा था वही होगा पी इंटू क्यू, जिससे हमें वैल्यू ऑफ आउटपुट मिल जाएगा। पर यहाँ पे ये स्पेसिफिकली डाल रहे हैं आउटपुट सोल्ड, तो ऐसे केस में हमें सेल्स निकाल पाएंगे। तो हमें वो क्वांटिटी दे रखी है जो क्वांटिटी बिकी है, तो जितनी बिकी है और जितना पर यूनिट का प्राइस था, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो हमें पता चल गया टोटल सेल्स की वैल्यू, कुल बिक्री का वैल्यू, कुल बिक्री पता चल गया। उसमें से हटा दो, उसमें पहले तो हम ऐड कर देंगे चेंज इन स्टॉक। तो चेंज इन स्टॉक का फॉर्मूला क्या था, closing stock minus opening stock, अंतिम स्टॉक माइनस आरंभिक स्टॉक। तो थ्री थाउजेंड में से टू थाउजेंड हटा दिया तो चेंज इन स्टॉक हमको मिल गया, थाउजेंड हमको मिल गया। तो इसके अंदर फिर थाउजेंड को ऐड कर दो। अब जब ये दोनों ऐड हो जाएंगे तो हमको वैल्यू ऑफ आउटपुट यानी उत्पाद का मूल्य मिल जाएगा। एक बार उत्पाद का मूल्य मिल गया, उसमें से हम हटा देंगे मध्यवर्ती वस्तु। बस इस चीज़ को याद रखोगे तो कोई गलती हो नहीं सकती। मध्यवर्ती वस्तु, तो मध्यवर्ती वस्तु को हटाने पे यानी बारह हज़ार इसमें से माइनस कर देंगे तो हमको मिल जाएगा G V A at M P. पर हमको एम पी नहीं चाहिए, हमको चाहिए है एफ सी। तो एम पी से एफ सी में जाने के लिए हमको माइनस करना पड़ता है N I T. N I T को माइनस करना है, एन आई टी हमको दे नहीं रखा, तो अब क्या करें, तो देखो इनडायरेक्ट टैक्स, तो हम देख रहे हैं ये एक्साइज ड्यूटी, ये एक इनडायरेक्ट टैक्स है, सेल्स टैक्स ये भी एक इनडायरेक्ट टैक्स है। इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमें इनडायरेक्ट टैक्स मिल जाएगा। अब इनडायरेक्ट टैक्स में से जब हम सब्सिडी हटा देते हैं तो हमको नेट इनडायरेक्ट टैक्स यानी शुद्ध अप्रत्यक्ष कर मिल जाता है। पर हमारे वाले केस में सब्सिडी नहीं दे रखा और हमने सीखा है जो चीज़ ना दे रखा हो वो चीज़ ज़ीरो। तो हमारे वाले केस में जब हम इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमारा अप्रत्यक्ष कर टोटल आ चुका, क्योंकि सब्सिडी नहीं दे रखा है तो हमारा शुद्ध अप्रत्यक्ष कर भी इतना ही होगा। ठीक है, अप्रत्यक्ष कर में से सब्सिडी हटाना था पर सब्सिडी तो ज़ीरो है, तो जितना आपका अप्रत्यक्ष कर है उतना ही नेट इनडायरेक्ट टैक्स यानी शुद्ध अप्रत्यक्ष कर भी होगा।
तो अब क्या करना है, एक बार हम पहुँच गए G V A at M P तक, तो वहाँ से माइनस कर देंगे इसको, नेट इनडायरेक्ट टैक्स को, जो कि इनडायरेक्ट टैक्स के ही बराबर है हमारे केस में, क्योंकि सब्सिडी तो दे नहीं रखा। जब माइनस कर देंगे तो हमारा G V A at F C आ जाएगा। ठीक है, ये इस तरह से होगा। आते हैं थर्ड क्वेश्चन पे। देखो कितना सिंपल है, बहुत सिंपल होता है ये वाले क्वेश्चन। ये सारे क्वेश्चंस कभी ना कभी आ रखे हैं, यानी एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, अब देखो क्या है, वापस से अब क्या निकालना है, अब हमको सीधा G V A at M P निकालना है, तो हमारा काम तो और आसान हो गया। एन आई टी वाला काम भी अब हमको नहीं करना पड़ेगा। तो सबसे पहले ढूंढो वैल्यू ऑफ आउटपुट, जो हमको नहीं दे रखा, वो नहीं दे रखा हो तो नीचे वाली चीज़ ढूंढो। तो नीचे वाली चीज़ हम देख रहे हैं सेल्स क्या दे रखा है, उसके नीचे सेल्स था कि सेल्स में आप चेंज इन स्टॉक को ऐड करो तो आपको वैल्यू ऑफ आउटपुट मिल जाएगा, पर हमको तो सेल्स भी साफ-साफ नहीं दे रखा है। अगर सेल्स साफ-साफ नहीं दे रखा हो और हमको सेल्स निकालनी है तो हम क्या करेंगे, हम देखेंगे डोमेस्टिक सेल कितना हुआ, घरेलू बिक्री कितनी हुई, यानी देश के अंदर बिक्री कितनी हुई और कितना सामान आया, निर्यात किया गया, एक्सपोर्ट किया गया। तो ये रहा हमारा डोमेस्टिक सेल, यानी हमारे कंट्री के अंदर कितनी बिक्री हुई, उसमें ऐड कर दो हमने एक्सपोर्ट कितना किया, तो टोटल बिक्री पता चल जाएगी। ठीक है, इससे हमें टोटल बिक्री पता चल गई। जब टोटल बिक्री पता चल जाए तो उसके बाद में चेंज इन स्टॉक को ऐड किया जाएगा, चेंज इन स्टॉक को ऐड किया जाएगा, तो इसके बाद हमको पता चल जाएगा वैल्यू ऑफ आउटपुट, उत्पाद का मूल्य। जब उत्पाद का मूल्य पता चल जाए तो उसमें से हमको इंटरमीडिएट गुड्स का वैल्यू हटाना है, मध्यवर्ती वस्तु का वैल्यू हटाना है। तो मध्यवर्ती वस्तु ढूंढो कहाँ पे दे रखा है, तो इंटरमीडिएट गुड्स तो कहीं नहीं लिखा। तो इसको ध्यान रखना, इसको हम एक और नाम से बुला सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन क्रिएट करने की कोशिश अगर ये कर सकते हैं तो बस नाम दूसरा डाल सकते हैं, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। समझो जो एक प्रोड्यूसर है वो दो तरीके की गुड्स का इस्तेमाल करता है प्रोडक्शन करने के लिए। एक वो वाला सामान होगा जिसका इस्तेमाल वो बहुत लंबे टाइम तक करेगा, करता चला जाएगा, जैसे मशीन वगैरह। और दूसरा वो सामान होता है जिसको हम मध्यवर्ती वस्तु बोलते हैं, यानी जिसका इस्तेमाल एक बार किया जाएगा, इसके बाद प्रोडक्शन के प्रोसेस में वो सामान का कम्प्लीटली यूज़ हो जाएगा, तो उसे हम single good, single use producer goods भी कह सकते हैं।
ठीक है, एक बार इस्तेमाल किया जाने वाला उत्पादक वस्तु, सिंगल यूज प्रोड्यूसर गुड्स जो होता है वो इंटरमीडिएट गुड ही होता है, मध्यवर्ती वस्तु ही होता है। तो ये नाम बस ध्यान रख लेना। तो अब क्या हुआ, वहाँ तक तो हम पहुँच ही गए थे वैल्यू ऑफ आउटपुट तक। एक बार उत्पाद का मूल्य मिल जाए तो उत्पाद के मूल्य में से हटाओ मध्यवर्ती वस्तु। जब मध्यवर्ती वस्तु हटा दोगे तो हमें जो चाहिए था मिल गया, वो होता है G V A at M P. तो हम पहुँच जाएंगे यहाँ तक। ठीक है, इतने ईजीली ये सब चीज़ें हो जाती हैं। अगर कैलकुलेशन में गलती ना करो तो कैलकुलेशन पे थोड़ा सा काम कर लेना। अच्छा, इस पे देखो, इसमें क्या निकालना है हमको, इसमें निकालना है N V A at F C. तो कुछ नहीं डरना है इसमें हमें, हमको पता है कि जब भी हमें उत्पाद मूल्य से कुछ निकालना होगा तो हम पहुंचते हैं G V A at M P तक। तो पहले G V A at M P पे पहुंच जाओ, बाद में जो चाहिए वो निकाल लेंगे। तो एक बार पहले हम वहाँ तक पहुँचते हैं। तो सबसे पहले वैल्यू ऑफ आउटपुट ढूंढो, क्या दे रखा है, नहीं दे रखा, बात ख़त्म। उसके नीचे वाली चीज़ ढूंढो, क्या हमको प्राइस और क्वांटिटी दे रखा है, तो हमको वो भी नहीं दे रखा। उसके भी नीचे आओ, उसके नीचे क्या था, सेल्स यानी बिक्री, क्या बिक्री दे रखा है, तो हाँ हमको यहाँ पे बिक्री दे रखा है, तो बिक्री मिल गया। अब बिक्री में जब हम ऐड करते हैं क्या, चेंज इन स्टॉक, तो चेंज इन स्टॉक बोला जाए या वैल्यू ऑफ अनसोल्ड गुड्स बोला जाए, वो भी सेम है। ठीक है, चेंज इन स्टॉक भी दे सकते हैं, वैल्यू ऑफ अनसोल्ड गुड्स भी दे सकते हैं, तो इसमें भी कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, या तो कुछ सामान बिका होगा या तो नहीं बिका होगा, पर प्रोडक्शन तो दोनों चीज़ों का हुआ है, तो दोनों को ऐड किया जाएगा। तो हमने बिक्री में जब जो नहीं बिका उन दोनों को ऐड किया तो हमें वैल्यू ऑफ आउटपुट यानी उत्पाद का मूल्य मिल गया। एक बारी उत्पाद का मूल्य मिल जाए तो उसमें से मध्यवर्ती वाला हटा लूँ। अभी हमने सीखा मध्यवर्ती को सिंगल यूज प्रोड्यूसर गुड, यानी उत्पादक द्वारा एक बार जिन, ठीक है, चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है ऐसे वाले सामान, उसको हम मध्यवर्ती वस्तु एक चीज़ होती है, ये दोनों एक चीज़ है, तो मध्यवर्ती वस्तु को इस नाम से भी बुलाते हैं। तो जब वैल्यू ऑफ आउटपुट मिल गया इन दोनों को ऐड करके, उसमें से हम इसको हटा देंगे। जब इसको हटा देंगे तो हमको मिल जाएगा G V A at M P. G V A at M P तक पहुंच गए। अब हमको करनी है बस थोड़ी सी कन्वर्जन, तो हम यहाँ तक पहुंच पाएंगे। अब ध्यान रखना, अगर हमको G V A at M P, G V A at M P, इससे हमको आना है ठीक है, अगर हमको यहाँ से यहाँ आना है तो क्या करना है, तो देखो यहाँ पे जी है, हमको जी से एन पे आना है, ग्रॉस से नेट पे आना है, ठीक है, सकल से शुद्ध पे आना है। तो ऐसा करने के लिए हमको क्या करना पड़ता है, ऐसा करने के लिए हमको डेप्रिसिएशन, मूल्य ह्रास को माइनस करना होता है, इतना ध्यान रखना। और दूसरा, दूसरा काम है एमपी से हमको एफसी पे आना है, बाजार मूल्य से हमको साधन लागत पे आना है। तो ऐसे केस फैक्टर कॉस्ट तक पहुंचना है, तो ऐसे केस में क्या करें, वो हम सीख चुके हैं कि हमको एनआईटी माइनस करना पड़ेगा ऐसा करने के लिए। तो हम अपना पहला काम देखते हैं, हमको जी से आना है एनपी, तो डेप्रिसिएशन ढूंढना पड़ेगा, डेप्रिसिएशन को मूल्य ह्रास कहते हैं। अब देखो एक और नाम, बस नाम ध्यान रखते जाना, बाकी इन क्वेश्चन में कुछ भी खास नहीं है, सब कर पाओगे। तो डेप्रिसिएशन का मतलब क्या होता है, जब फिक्स्ड कैपिटल जो हमारा है, स्थिर पूंजी जो हमारा है, ठीक है, वो कंज्यूम हो तो हम कहते हैं वो डेप्रिसिएशन है, क्योंकि जैसे हम टाइम के साथ साथ उसका इस्तेमाल करते रहेंगे तो वो उतना ज़्यादा एफिशिएंटली वर्क नहीं कर पाता है, उसकी वैल्यू जितना उसका इस्तेमाल किया जाता रहेगा उतनी टाइम के साथ उसकी वैल्यू कम होती चली जाती है। तो कंजम्पशन ऑफ फिक्स्ड कैपिटल भी इसको कहा जाता है। डेप्रिसिएशन को कंजम्पशन ऑफ फिक्स्ड कैपिटल या स्थिर पूंजी का उपभोग भी कहा जाता है, इसको ध्यान रख लेना। अब अगर इन्होंने हमें स्थिर पूंजी का उपभोग साफ-साफ दे दिया होता तब हमें कुछ नहीं करना था, पर ये हमको क्या बोल रहे हैं, दस साल के पीरियड में, दस साल के पीरियड में स्थिर पूंजी का उपभोग दस है, तो हमको दस साल के पीरियड का क्या करना है, हमें कुछ नहीं करना। हम देखते हैं एक साल का कैलकुलेट किया जाता है तो सारी चीज़ें एक साल के हिसाब से होती है। अब अकेला ये दस साल का लेके हम क्या करेंगे, हमें एक साल का डेप्रिसिएशन जानना है, तो यहाँ पे जितने भी साल गिवन हो और यहाँ पे जो भी वैल्यू गिवन हो उसको डिवाइड कर दिया जाएगा। वैल्यू को रखना ऊपर, साल को रखना नीचे। तो हमें एक साल में कितना फिक्स्ड कैपिटल कंज्यूम हुआ, एक साल का क्या मूल्य ह्रास है, हम वो जान पाएंगे। तो हमने रखा इसको ऊपर टेन अपॉन में टेन यानी वन, तो हमारा डेप्रिसिएशन आ गया वन। तो जब हम इस वाली टर्म में से जो हम निकाल चुके हैं, इस वाली टर्म में से जब हम इस वाली टर्म पे पहुंचना चाहेंगे, एन पे पहुंचना चाहेंगे, तो ऐसे केस में हम वन माइनस कर देंगे, क्योंकि हमारा डेप्रिसिएशन एक साल का वन आ रहा है, एक कम हो गया। दूसरा काम है एमपी से एफसी पे पहुंचना, जिसके लिए हमें एनआईटी को माइनस करना है, शुद्ध अप्रत्यक्ष कर को माइनस करना है। अब शुद्ध अप्रत्यक्ष कर भी हमको साफ-साफ नहीं दे रखा है, तो शुद्ध अप्रत्यक्ष कर जब साफ-साफ नहीं दे रखा हो तो ऐसे केस में अप्रत्यक्ष कर में से सब्सिडी माइनस किया जाता है। अब हमको अप्रत्यक्ष कर दे रखा है क्या ढूंढो, तो ये बोल रहे हैं टैक्स ऑन प्रोडक्शन।
टैक्स ऑन प्रोडक्शन, उत्पाद पे जो कर लगा है, तो उत्पाद पे जो कर लगा है वो कर अप्रत्यक्ष ही है। तो बस इसको ध्यान रखना। बस एक चीज़ क्वेश्चन में ध्यान रखना, अगर ये कॉरपोरेशन टैक्स डाल दे, वेल्थ टैक्स डाल दे, इनकम टैक्स डाल दे, तो उसका हमको कुछ भी नहीं करना है। वो बस कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए दिया गया होता है, उसका हमें कुछ नहीं करना, वो तीनों डायरेक्ट टैक्स हैं। तो tax on production indirect tax है, तो हमें इनडायरेक्ट टैक्स तो मिल गया। अब देखो सब्सिडी क्या दिया है, तो सब्सिडी नहीं दिया, जो चीज़ नहीं दिया वो चीज़ ज़ीरो। तो अब हम बोलेंगे नेट इनडायरेक्ट टैक्स हमारा वन ही है। इनडायरेक्ट टैक्स वन था, वन में से ज़ीरो माइनस किया क्योंकि सब्सिडी ज़ीरो है, तो हमारा रिजल्ट क्या आया, वन ही आया। तो जब हमें इस एमपी से एफसी पे पहुंचना होगा तो इस पूरी टर्म का जो वैल्यू आया G V A at M, G V A at M P जो हमारा था, उसमें से हम वन को माइनस कर देंगे। तो बस हमको करना क्या है, हमको बस एक काम करना है, N I, N I T को माइनस कर देना है एम पी वाली टर्म में से, तो हम एफ सी वाली टर्म पे पहुंच जाएंगे। बस ना इतना सा थोड़ा सा कन्वर्जन पे काम कर लोगे ना तो ये क्वेश्चन गलत नहीं हो सकता। ये क्वेश्चन बहुत सिंपल रहता है। थोड़ा सा कन्वर्जन पे काम करो कि ग्रॉस से हम नेट पे कैसे आए, डोमेस्टिक से हम नेशनल पे कैसे जाएं, एमपी से एफसी पे, और इसका उल्टा भी। तो बस कन्वर्जन की थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लो। अब ये क्वेश्चन खुद से ट्राई कर सकते हो, ऐसा हमने देख लिया है। ये क्वेश्चन एक बार खुद से ट्राई कर लो, देखो क्या होगा इसमें, होता क्या है, एक बार पॉज करके खुद से ट्राई करना। अब देखो इस, अगर ये क्वेश्चन आए तो क्या, कैसे अप्रोच करें इसको। सबसे पहले हम देखेंगे कि क्या ऊपर वाली चीज़ें ढूंढो। तो वैल्यू ऑफ आउटपुट क्या हमको दे रखा है, नहीं दिया। उसके नीचे आओ, उसके नीचे क्या था, पी इंटू क्यू, क्या हमें पी इंटू क्यू दिया है, नहीं दिया। उसके नीचे आओ, सेल्स, क्या हमको सेल्स दे रखा है, नहीं दे रखा। उसके नीचे आओ, अब हमारे पास में हमको दिख गया जो हमें चाहिए, डोमेस्टिक सेल्स। डोमेस्टिक सेल्स और एक्सपोर्ट, जब हम इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमें टोटल सेल पता चल जाएगा। जब टोटल सेल पता चल जाए, उसमें चेंज इन स्टॉक को ऐड करेंगे तो हमको वैल्यू ऑफ आउटपुट पता चल जाएगा। वैल्यू ऑफ आउटपुट तक पहुंच गए तो हमारा काम खत्म हो जाता है आधा। अब हमें क्या करना है, हमें प्रोड्यूसर गुड दे रखा है, सिंगल यूज प्रोड्यूसर गुड, जिसका मतलब है इंटरमीडिएट गुड, ये नाम ध्यान रख लेना, यानी मध्यवर्ती वस्तु को हम ये भी बोलते हैं कि प्रोड्यूसर्स जो एक बार किसी सामान का इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है, जो सिंगल यूज प्रोड्यूसर गुड्स हैं उसको इंटरमीडिएट गुड, और दोनों सेम चीज़ है। तो इसको हम माइनस कर देंगे, इसको माइनस कर देंगे तो हम पहुंच जाएंगे इस पर, हमारा काम खत्म, कुछ भी नहीं करना इसके अंदर।
ठीक है, और ये सारे क्वेश्चन कभी ना कभी किसी एग्जाम में आए हुए हैं, तो ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, इसको प्रैक्टिस कर लेना है। इसके बाद अब देखो ये थोड़ा सा और ऊपर जा, जा रहा है, थोड़ा सा और लेवल एक अप किया है। अब इसमें क्या होगा, इसमें सेल्स पता करना है, पर बड़ी बात कोई नहीं है। अब इस, इस क्वेश्चन को कैसे अप्रोच करें, देखो हमें बिक्री निकालने को दे रखा है, सेल्स निकालने को दे रखा है, इसमें भी कोई बड़ी बात नहीं है। तो पहले ढूंढो कि क्या हमको G D P at M P दे रखा है, यानी G V A at M P दे रखा है। अगर वो दे रखा होगा तो हम यहाँ तक पहुँच जाएंगे। ठीक है, तो हमको देखो क्या दे रखा है इसके अंदर, उससे हम कन्वर्जन करके पहुँच जाएंगे। हमको N V A at F C दे रखा है, G D P at M P नहीं दे रखा। तो पहले इसको G D P at M P में कन्वर्ट कर लेते हैं, फिर हमारा आधा काम ख़त्म। तो हमको पता है एन से जी पे जाने के लिए हमें क्या करना है, इसमें ऐड कर देंगे डेप्रिसिएशन। तो ये रहा हमारा मूल्य ह्रास, कंजम्पशन ऑफ फिक्स्ड कैपिटल, स्थिर पूंजी का उपभोग और मूल्य ह्रास एक ही चीज़ है। तो अब हमने क्या किया, जब इसमें हमने ये ऐड किया तो ये बन गया G V A at F C, यहाँ तक पहुँच गए। पर हमको तो एफ सी चाहिए ही नहीं, हमको तो एम पी चाहिए। तो एम पी तक पहुँचने के लिए क्या करना है, एफ सी वाली टर्म में एन आई टी को ऐड करना है। तो देखो क्या हमें नेट इनडायरेक्ट टैक्स दे रखा है, नहीं दे रखा। जब नहीं दे रखा है तो क्या करना है, इनडायरेक्ट टैक्स में से सब्सिडी को हटा देना है। क्या हमें इनडायरेक्ट टैक्स दे रखा है, नहीं दे रखा। जो चीज़ नहीं दे रखी हो वो हमें मानना है ज़ीरो है। तो हमारा इनडायरेक्ट टैक्स ज़ीरो, सब्सिडी हमको दे रखा है 200, तो zero minus two hundred that is minus two hundred. ठीक है, तो अगर हम इस एफ सी वाले टर्म में माइनस टू हंड्रेड कर रहे हैं, माइनस टू हंड्रेड को ऐड कर रहे हैं, तो हम पहुंच जाएंगे एम पी वाले टर्म पे। तो हमने एन को तो जी में पहले ही कन्वर्ट कर दिया था, डेप्रिसिएशन को ऐड करके, यानी कंजम्पशन ऑफ फिक्स्ड कैपिटल को ऐड करके। अब हमने एफ सी को भी एम पी में कन्वर्ट कर दिया एन आई टी को ऐड करके। तो अब हम पहुंच चुके, पहुंच चुके हैं G V A at M P पर, जहां तक हमें पहुंचना था। अब हमें G V A at M P मिल चुका है। अब हमको पता है कि G V A at M P is equal to हमारा क्या था, सेल्स। सेल्स में प्लस कर देंगे चेंज इन स्टॉक और माइनस कर देंगे इंटरमीडिएट गुड्स। तो सेल्स तो हमको निकालना है, वो हमको नहीं पता है, तो सेल्स को सेल्स रहने दो। देखो क्या होगा, G V A at M P that is equal to sales जो हमको निकालना है, इसमें ऐड कर दो।
सेल्स में ऐड चेंज इन स्टॉक, तो चेंज इन स्टॉक हमें यहाँ से पता चल जाएगा। क्लोजिंग स्टॉक माइनस में ओपनिंग स्टॉक यानी 500, तो यहाँ हमारा 500 आ जाएगा। अब इसमें से हम माइनस कर देंगे इंटरमीडिएट गुड, तो इंटरमीडिएट कंजम्पशन हमको 3000 दे रखा है, इंटरमीडिएट कंजम्पशन हमको यहाँ पे 3000 दे रखा है, तो 3000 हम यहाँ कर देंगे, ठीक है। ये 3000, ये वाला हमारा 500, ये वाली चीज़ 500, ठीक है, ये हमारा 500 हो गया। अब हमें सब पता है, बस कैलकुलेशन करनी है, कर देना, ठीक है। ये चीज़ हमारी 500 है। अब हम ये तो बता ही चुके थे, कैलकुलेट कर लिया था हमने, ये कैलकुलेट कर लिया और बाकी सब हम जानते हैं, बस सेल्स निकालना है। तो सेल्स को यहीं छोड़ना, बाकी सबको उस तरफ लेके जाना, कैलकुलेशन करना और इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब कैलकुलेशन हम यहाँ पे नहीं करने वाले हैं, कैलकुलेशन को खुद से करके देखना है, इस तरह से आ जाएगा, क्योंकि हमें सब चीज़ पता है, बस सेल्स नहीं पता है, बस इतना ही है इसमें, ठीक है, यही था। और अब इससे कुछ कॉम्प्लिकेटेड नहीं आता, इतना ही आता है, बस नाम अलग अलग दे दिए जाते हैं, उस पर काम करना है। दूसरा हमको कन्वर्जेंस पे और काम करें तो फिर ये क्वेश्चंस गलत नहीं होंगे। आउटपुट मेथड आई थिंक तीनों मेथड्स में से सबसे सिंपल मेथड है, ठीक है। तो इसको प्रैक्टिस करो, इस तरीके के क्वेश्चंस एग्जाम में आ सकते हैं, आते हैं।